तो ये बहुत बड़ा जटका था तरिनमूल कॉंग्रेस के लिए अब तरिनमूल सबका साथ तो चाहता है ताकि वोट शेर साथ में कंबाइन हो लेकिन अपनी साख नहीं छोड़ना चाड़ता तो वोट आप लोग कंसॉलिडेट करें ताकि हम लोग बीजेपी को हटा दे ले थोड़ा इंदिजार करिए ना हर बयान पर प्रतिक्रिया हो हो सकता हो बयान एक पिसेश पर इस्थित में दिया गया हो उस पर कारवाई होगी उस पर चर्चा होगी और अगर कहीं कुछ अंतर विरोध है तो उसको रिजॉल्व करने का नाम भी तो गटबंदन होता है ना बस बंगाल के अंदर त्रणमूल कॉंग्रेस एक बड़ी पाटी है सत्ता में है और कॉंग्रेस और लेफ्ट उनके से अपोजीशन में चुनाव हमेशा लड़ा करते हैं इसलिए उनके लिए सीट शेरिंग थोड़ा सा जो है कॉंप्लिकेटिड रहेगा और जो भी छोटे मोटे उनके बीच में मन मुटाव हैं वो हल कर दिये जाएंगी क्योंकि मोटे तौर पे चाहे ममता बेनर जी हो चाहे राउल गांदी हो दोनों ही इंडिया ब्लॉग की सक्सेस के लिए कमिटेड है अब उदर भीजेपी ने इंडि गठबंदर में दरार की खबर के बीच कॉंग्रेस पर निशाना साधा है सुनिए मुझे लगता है कि समय रहते वो चेत गई है वो ममता बनर जी ही क्यों न हो जो बड़ा भाई और छोटा भाई का खेल विहार में जो चल रहा है यह दोनों लोग यह जनता को जहांसे में लेकर के यह हम बड़ा तो हम बड़ा की नाटक चल रहा है लेकिन विहार के 13 प्रोड जनता मोदी जी के साथ कड़ी है हम बड़ा के हम बड़ा के नाटक चल रहा है या जो एंटी बीजेपी वोट्स है वो बटना चाहे वो हमारी तरफ ही आया उसको पकड़ के रखें अमिताब जी ये काम चल रहा है क्योंकि ममता बैनर जी ने कुछ बयान दिये थे कुछ दिन पहले और जिस तरह से उन्होंने के बयान दिया था वो साफ दिख रहा था कि उनका भी अजंडा तुष्टिकरण का है और खासकर मुस्लिम वोट्स को अपने पास रखने का है देखे लडाई लडाई बिल्कुल आनन लडाई वहीं पर है क्योंकि क्योंकि बहुत बड़ा चंक है माइनारिटी वोट बैंक क पुरे बंगाल में हर विधान सभा सीठो चाहें लोक सभा सीठो एक बड़ा चंक है वही हाल बिहार की कई सीठों पर है वही हाल कई कई और राज्यों में भी है तो मुझे लगता है कि इन सब चीजों को लेकर कॉंग्रेस अगर समाजवादी पार्टी को यह चिंता है कि भी अलग रास्ता तलाश लिया है तो यूपी मुझे लगता है खतम हो गया बिहार में नितीश कुमार ने कमर कसली है ममता दीदी अलग लड़ रही है और बाकी राज्यों में भी कमोबेश यही हाल है अगर वामदलों से भी यही हाल रहा ममता दीदी और कॉंग्रेस का तो आगे तो नहीं है मताब जी लेकिन आप बने रही है क्योंकि एक प्रश्णौर है यह बंगाल में अकेले लड़ने का फैसला ममता बैनर जी ने भले ही आज खुले एक तोर पर बताया हो लेकिन परसो राज को पोस्टर फटते हैं और इशारा कल ही मिल गया था रैली में उन का दुख का बात है एक कहने का है हम जोग मीटिंग में जाते हैं हम देखते हैं सिप यह मीटिंग को कंट्रोल करते हैं जिसको साथ 24-30 साल हमारा जिंदगी में लड़ाई किया हमने हम उसको कोई एड़्वाइज नहीं मनेंगे हमको बहुत असनमान मिलते हैं लेकिन तब भ ला डिजिनल पार्टी को एलेक्शन डिजिनल पार्टी को उपर छोड़ दो जो रिजिनल पार्टी स्ट्रोंग है और तीन सो सीट में पेके लाए लड़ो हम मदद कर देगा हम आपका कोई शिट में नहीं लड़ेंगे अमित पांडे इस वक्त हमारे साथ हैं चंदर मोहन हमारे साथ हैं आशिका हमारे साथ हैं अमित सबसे बड़ी बात ये कि उन्होंने कहा तीन सो सीटें ऐसी हैं भारत भर में जहां स्ट्रेट फाइट बीजेपी और कॉंग्रेस कायत कॉंग्रेस वहां लड़े जहां जहां चेतरिये 17 बलवान है उनको वहां लड़ने दीजिये आप अपना वोट उनके फिवर में कंसॉलिडेट कीजिये यानि 243 सीटे ऐसी है जहां पर कॉंग्रेस को हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए यह बहुत बड़ी बात उन्होंने कहीते और उन्होंने कहा इंडी गठबंदन यह आएंडिया नाम भी हमने सुझाया लेकिन वहां पर एजेंडा पर बैठी सीपीए में जिसके खिलाब मैं 34 साल लड़ी हूँ यह बंगाल की डानेमिक्स ऐसी है कि यहां वहां वोट ना बढ़ जाए क्योंकि ममताब एनरजी को भी पता है कि बीजेपी अगर उरूच प ज़र डाले तो हर बार वो एक अपने दिल से बोलने वाली नेता के तौर पर जाने जाती इस पश्टता से बोलने वाली नेता के तौर पर जाने जाती विरोधियों के पर कड़ा प्रहार करने के लिए जाती है और सबसे बड़ी चीज है कि वहां बंगाल बंगाल उनके लि होगी बीजेपी पर्षम मंगाल में मुख्य प्रतिद्वंदी होगी तो उनका यही कहना है कि अगर त्रिणमूल ही लगे त्रिणमूल के सबसे ज्यादा चांसेज है बीजेपी को वहां पर आराने के और कम से कम अगर हम इस शेत में अपने आपको मजबूत करें तो इसमें हमारा ज्यादा बलाओगा और इसलिए उन्होंने एकला चलो चलने का यह बहुत एहम एलान किया है और यह जो उनका एलान है इन तस्वीरों को भी आनंद एकदम जुटलाता है कुछ जिनों पहलागार में यादो का इंडी गडबंदन के पूरी बैटक कुई ती जिसमें शरत पवार ममता बनर जी सोनिया गांदी लालू प्रसाथ के बीच एक मदूर समवात की तस्वीरे सामने आये थी लेकिन आज उनके इस बयान ने सब कुछ एकदम आमला साफ कर दिया और ये ममता बनर जी के पॉंट अफ्यू से यह साफ कर दिया कि उनके लिए बंगाल प्रात्मिकता है और उसकी कीमत पर वह किसी को भी नहीं छोड़ेंगी और किसी को भी अपना स्पेस नहीं देंगी जी और स्पेस देंगी भी क्यों क्योंकि नरेंद्र मोहन 82 सीटे तो यहीं हो गई और अगर बंगाल में इस तरह की खलबली है तो करपूरी ठाकुर जी को भारत रत में उनकी सोवी सेंटिनरी पर दे करके उसका घोशना भारत सरकार ने घोशना की और नितीज बाबू ने अलग से ट्वीट करके प्रदान मंत्री नरे को ऑज के लिए किया वही हमारी नीतिया है वहां कह रहांए कि नितीज बाबू भी गवर्नर से मिल कर आए हैं क्या हो रहा है आप का आप खड़ेंवाऔर काफी भीड़ वी अभी बिल्कोल देखिए हम बीर्चन पंठ realm-फर करेहां करपूरी जैनती को लेकर कि आखिर कौन किस पर कितना भारी पड़ता है एक तरफ जेडियू है दूसरी तरफ आर जेडी है और तीसरी तरफ पॉंग्रेस है और साफ तोर पर यह कहा जा रहा है कि करपूरी हमारे हैं लेकिन जिस तरह से नितीश कुमार ने पहले ट्वीट किय उसको डिलीट किया और दूसरी बार ट्वीट करके पुर्धान मंतरी को धन्यवाद दिया यह कहीं न कहीं कुछ और इसारा कर रहा है और जो अभी बंगाल में आज देखने को मिला जाहिर सी बात है इसका आसर भी बिहार में देखने को मिलेगा क्योंकि सीट बटवारे को लेकर पिछले कई महीने से लगातार जेडियू के तरफ से यह कहा जा रहा है कि सीट का बटवारा जल्द हो जाना चाहिए और अभी ममताब एनरजी का यह ऐलान कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी जाहिर सी बात है नितीश कुमार के मन में जरूर कोई ने कोई खिचडी पक रही है जिसका फलाफल जल्दी सामने आने वाला है क्योंकि यह माना जा रहा है कि नितीश कुमार जो चाल चलते हैं और जो नए तरीके का फंड आपना कर कहीं जाते हैं वो कहीं न कहीं आने वाले दिनों में हो सकता है कि बिहार में भी देखने को मिला और जिस तरह से नितीश कुमार और आरजेडी के बीच में दूडिया अभी हाल के दिनों में बढ़ी है या साफ तोर परिसारा कर रहा है कि आने वाले दिनों में जो ममताब एनर्जी ने बंगाल में कहा था खेला हो बे वो हो सकता है कि बिहार में कहीं असा ना हो कि खेला हो जाए कि खेला हो जाए